है गाईज गुड मॉर्निंग आज है संडे और संडे की चाय बन रही है मॉर्निंग के सारे जो रूटीन काम है वो हो रहे हैं यहां बादाम रखें उनको छीलना है अभी और मैंने सुबह से ही कपड़े डाल दिया है क्योंकि अभी बारिस का टाइम है इसलिए जल्दी फटाफट कपड़े साफ हो जाएं और आज मैं हस्बेंड का फेवरेट ब्रिकफास्ट पोहा बना रही हूं और वो भी आलू वाले मैं बहुत कम आलू यूज करती हूँ आज मैं आप लोगों के लिए चॉकलेट आइसक्रीम की रेस्पी लेकर आई हूँ इसके लिए मैंने एक लीटर दूद मोटे तले की गंजी में ले लिया है और इसको अच्छे से पकाएंगे जब तक ये थोड़ा गाड़ा नहीं हो जाए है और जिसकी मलाई है सब उसी में डालते जाएंगे और इसको पका लेंगे जब थोड़ा गाड़ा हो जाएगा दूद तब हम इसमें आधा कप शक्करेट करेंगे अब इसको चलाते रहेंगे जब तक शक्कर गुल नहीं जाती है जब ये शक्कर गुल जाएगी दूद और कम हो जाएगा च्छा गाड़ा हो जाएगा तब तक हम इसको पका लेंगे दूद एक लीटर से आधा लीटर हो जाता है तब तक हम पका लेते हैं अब गैस को बंद कर दिये हैं यहां मैंने थ्री टेबिल स्पून कोको पौडर लिया है इसी दूद को थोड़ा सा इसमें डाल लिया कोको पौडर में और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इसी दूद में हम इसको मिला लेंगे अभी हमने गैस बंद कर दिया था इसको मिक्स करके गैस को फिर से आउन कर लेंगे और गैस धीमा ही रखेंगे स्लो गैस में ही हम इसको चलाते हुए गाड़ा करेंगे और थोड़ा तेज आच में नहीं पकाएंगे नहीं तो ये जलने का डर रहेगा अब मैंने एक जिप बैग लिया है इसमें ये डार्क चॉकलेट लिये इसमें हम थोड़ी सी ही डार्क चॉकलेट डालिंग क्योंकि इसका कलर बहुत डार काता है अब इसको हम गूट लेंगे चोटे चोटे टुकडे कर लेंगे जिससे जल्दी घुल जाए इसलिए हमने चोटे टुकडे किया है इसी में हम इसको भी मिला करके चॉकलेट को पूरी तरह घुल लेंगे चोटे हमारी जब अच्छे से घुल जाएगी और थोड़ा सा ठिक हो जाएगा कंसिस्टेंसी इस तरह रहेगी क्योंकि यह ठंडा होने पर और गाड़ा होगा अब हम गैस को बंद कर देंगे अब हम इसको दूसरे बरतन में पलट रहे हैं और जब यह ठंडा हो जाएगा तब हम इसको फ्रिज में रख देंगे अब मैं यहां ट्रोपोल लाइट कंपनी की विप क्रीम ले रही हूं आप कोई भी कंपनी की ले सकते हैं इसको मैंने अभी फ्रीजर से निकाला है यह बहुत जादा ठंडी होनी चाहिए मैंने यहां दो कप एक बॉल में विप क्रीम निकाल ली है और जब हम इसको विप करेंगे तो गरम ना होने पाए इसके लिए हमने एक दूसरे बॉल में आइस क्यूब निकाले हुए है आप यह विप क्रीम वाले बोल को आइस क्यूब वाले बोल के ऊपर रख करके हैंड मिक्सर से चला लेंगे और इसको जब तक विप करेंगे चलाते रहेंगे जब तक यह डबल ना हो जाए बिजबिज में रुक रुक के पहले कम से स्टार्ट करेंगे फिर धीरे धीरे हाई पे ले जाएंगे तो बहुत ही अच्छी स्मूधी क्रीम हो जाएगी यह देखिए हमारी कितनी ज्यादा हो गई है क्रीम अब जो हमने चॉकलेट वाला लिकुड बनाया था उसको मैंने फ्रिस से निकाल लिया है यह भी बहुत ज्यादा चिल हो गया है हम उसमें ही मिला लेंगे और सिर्फ एक बार ही हैंड मिक्सर से इसको चला लेंगे यह हमारा बहुत ज्यादा भर गया था इसलिए मैंने इसको दूसरे बरतन में पलट लिया है अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमको जिस बरतन में आइस्क्रीम जमाना है उसमें हम पलट देंगे अब मैं इस बरतन में पलट रहींग बहुत ही सुन्दर कलर आया है चॉकलेट आइस्क्रीम का अब इसके उपर हम सिल्वर फॉल लगा करके पुरी रात के लिए जमने के लिए आइस्क्रीम को रख देंगे दूसरे दिन मॉर्णिंग में मैंने आइस्क्रीम को खोला देखे हमारी चॉकलेट आइस्क्रीम बिल्कुल जम कर रेडी हो गई है बहुत ही अच्छी बनी है अब हम इसको स्कूप करेंगे इसको निकालेंगे बड़ी आसानी से निकलाती बहुत ही नरम बनी है बहुत ही टेस्टी दिख रही है खाने में भी उतनी ही टेस्टी है मैंने इसको एक बॉल में निकाला है और इसको चोको चिप से गानिस कर दिया है बहुत ही टेस्टी लगती है बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है ऐसी आइस्क्रीन अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करें